नमस्कार, मैं हूँ मनमोहित और आप देख रहे हैं PRESSVARTA EK NAZAR की एक खास रिपोर्ट। भारतीय जनता पार्टी के 9 साल पूरे हो चुके हैं। उस उपलक्ष्य में 18 जून को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सिरसा आएंगे और लोकसभा में एक बड़ी रैली करेंगे। इसको लेकर चर्चा करेंगे। कपिल सोनी जी हमारे साथ हैं, भारतीय जनता पार्टी के मीडिया प्रभारी हैं। हाँ कपिल जी, किस तरह का कार्यक्रम रहेगा 18 जून को?
अ, सर ऐसा है, जैसे मैंने पहले भी बताया है कि केंद्रीय अ, सरकार को 9 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में 30 मई से 30 जून तक हमारे प्रोग्राम होने, उसी को लेके एक विशाल रैली हर लोकसभा में पूरे हिंदुस्तान में होनी है। उसी रैली को लेकर के सिरसा में हमारे अ, पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और गृह मंत्री श्री अमित शाह जी आ रहे हैं सिरसा लोकसभा में रैली करने के लिए।
तो किस किस तरह की सौगात मिल सकती है सिरसा को?
सर उसमें ऐसा है कि बहुत अच्छी अच्छी सौगात देखने को मिलेगी, देख सकते हैं। अब आगे देखते हैं क्या होता है। सौगात है, कुछ कार्यकर्ताओं में जोश है, जुनून है। इस रैली को लेके फ़िलहाल तो बीजेपी के अंदर बहुत ज़्यादा उत्साह देखने को मिल रहा है।
लोगों से संवाद भी होगा रैली के?
संवाद रैली में तो शायद ना हो पाए, लेकिन रैली माननीय अमित शाह जी आ रहे हैं, उनका अलग ही सिरसा के लोगों में जुनून है, अलग ही उनका अ, कारवां है। उसी को लेकर के अ, हमारे केंद्रीय जल शक्ति मंत्री जोगेंद्र जी शेखावत 9 जून को हमारे सिरसा में उनका प्रवास रहेगा 2 दिनों का, और उस रैली को लेकर के और उसी 9 वर्ष के कार्यकाल को पूरे होने के कारण उनका भी एक प्रवास सिरसा में, सिरसा लोकसभा में 2 दिन के लिए रहेगा। उसकी भी सूचना आपको 9 जून को मैं दूंगा। 9 और 10 जून को वो सिरसा में रहेंगे।
कार्यकर्ता भी नाराज चल रहे हैं सर, पुराने कार्यकर्ता।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, कोई कार्यकर्ता नाराज़ नहीं है। भाजपा का कार्यकर्ता कभी नाराज़ नहीं होता। ठीक है, थोड़ी पर एक बड़ा परिवार है, बहुत बड़ा परिवार है बीजेपी परिवार, तो उसका कभी पॉजिटिव कभी नेगेटिव। भाजपा परिवार में कभी एक परिवार में लड़ाई होती है, लेकिन वो नहीं है, नाराज़गी कभी नहीं होती। मनमुटाव हो सकते हैं, वो दूर हो जाएंगे।
सीएम साहब के कार्यक्रम में मनमुटाव देखने को मिला था।
नहीं, थोड़ा बहुत मैंने पहले बोला ना कि एक परिवार जब बड़ा ज़्यादा होता है तो उसमें प्लस माइनस थोड़े ज़्यादा होते हैं, और अब वो मनमुटाव नहीं है। आने वाली रैली में आप सभी को एक मंच पे और एक जगह देखोगे।
अ, सिरसा, अ, लोकसभा में दूसरी बार ये रैली होगी। पहले, अ, 2014 या उसके पहले भी ये रैली हुई थी, अब फिर दोबारा होगी। क्या उम्मीद सिरसा मान के चले, अ, अमित शाह जी से?
2019 में, अ, शायद, अ, सिरसा लोकसभा में फतेहाबाद में आए थे माननीय अमित शाह जी, और उससे पहले सिरसा में 2014 में शायद आए थे। तो यही है कि कार्यकर्ताओं में जोश है, उत्साह है, आमजन में भी माननीय अमित शाह का उत्साह एक अलग ही रहता है। उनको देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं, उनको सुनने के लिए अलग से दूर दूर से लोग आते हैं। तो उत्साह तो जैसे ही जब कल से मैसेज आया, फ़ोन पे फ़ोन सब की बधाई देने के लिए फ़ोन आने लगे। सब कार्यकर्ताओं की ड्यूटी के लिए कल से मीटिंगें भी शुरू हो गई हैं। माननीय बराला जी हैं, अ, फतेहाबाद से, कल ऑनलाइन उन्होंने भी मीटिंग ली है इस बैठक को लेके। तो बहुत अच्छे से कन जोश भरा हुआ है इस रैली को लेके।
और नई ज्वाइनिंग भी इस, अ, दिन पे होगी 18 जून को।
हाँ, कुछ ऐसा धमाका हो सकता है, काफ़ी धमाके आपको देखने को शायद मिल सकते हैं, अ, उस रैली के दौरान भी।
मीनू बेनीवाल की बड़ी चर्चा है ऐलनाबाद क्षेत्र से कि वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करेंगे, क्योंकि बड़ा अच्छा ग्राफ बनाता जा रहा है उनका।
देखो, भारतीय जनता पार्टी एक बहुत बड़े परिवार है, अगर वो आए तो उनका भी स्वागत है और भी अगर कोई आना चाहे तो उनका भी स्वागत है। सभी का स्वागत भारतीय जनता पार्टी की पार्टी में सभी का स्वागत है।
क्या मैसेज देना चाहेंगे 18 जून को लेकर, लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे?
बस माननीय केंद्रीय मंत्री जी आ रहे हैं और उनको अधिक से अधिक संख्या में सुनने के लिए रैली स्थल पे पहुँचे और अधिक से अधिक संख्या में उनको अपना भाजपा को लोकसभा, सिरसा लोकसभा 2024 के इलेक्शन के लिए वो आ रहे हैं। तो सिरसा लोकसभा 2024 के इलेक्शन में जैसे पहले माननीय हमारी सांसद महोदय साढ़े तीन लाख के करीब वोटों से जिता के आपने सिरसा लोकसभा से भेजा, वैसे ही आप सभी से उम्मीद है कि एक रिकॉर्ड तोड़ मतों से माननीय सुनीता दुग्गल जी को जिता के यहाँ सिरसा लोकसभा से भेजे और माननीय अमित शाह की रैली में जरूर सभी लोग पहुँचे।
हाँ, कुछ स्थान डिसाइड हुआ कि कहाँ रैली होगी?
नहीं, वो अभी संगठन तय करेगा। सभी संगठन, सिरसा लोकसभा का संगठन, जिला फतेहाबाद का संगठन, सिरसा का संगठन, ये सब तय करेगा, प्रदेश का संगठन कहाँ पे रैली होनी, वो अभी फाइनल नहीं है।
चुनावी शंखनाद मान के चले इसको 2024 का।
हाँ, भाजपा हमेशा चुनाव के अंदर एक्टिव रहती है, हमेशा भाजपा का कार्यकर्ता चुनावी मोड में रहता है और 30 जून से 30 मई से 30 जून तक तो हमें एक साल का 13 आयोजन मिलने, उनमें से एक ये रैली एक है, तो हमेशा बीजेपी का कार्यकर्ता चुनावी मोड में रहता है।
तो बिल्कुल 18 जून को चुनावी शंखनाद होगा 2024 का और अभी तक अमित शाह की रैली का स्थान निर्धारित नहीं किया है, लेकिन जल्द ही डिसाइड हो जाएगा। तो वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए ताकि तमाम ये हमारी चर्चा लोगों तक पहुंच जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।